हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर का editorial. टाइटल है Life over death. देखिए, ओवर है वो एक ऐसा प्रेपोजिशन है जब आपको दो ऑप्शंस दे रखे हों और उनमें से आप कहें कि ये वाला ऑप्शन जो है ना, ये इस पर ज़्यादा हावी है, है ना, या फिर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ओवर का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे, अ, वरीयता किसको दी गई है, इंपॉर्टेंस किसको दी गई है, लाइफ को, किस पर, डेथ पर। तो डेथ की तुलना में लाइफ, मृत्यु नहीं चाहिए, जीवन चाहिए, इसका मतलब ये है। किसको लेकर लिखा गया है, डेथ पेनल्टी एबलिशन। क्या पढ़ते हैं इसको, एबलिशन। एबलिशन का मतलब होता है, ये एबॉलिश से बनता है और इसका मतलब होता है टर्मिनेशन। आप इसे टर्मिनेशन कह दो, आप इसे स्क्रैपिंग कह दो, या फिर आप इसे कह सकते हो एंडिंग। ये सारे इसके मतलब हैं, समाप्ति को बोलते हैं, ठीक है। तो ये डेथ पेनल्टी एबलिशन को लेकर लिखा गया है। डेथ पेनल्टी का मतलब मृत्यु की सजा, उसके एबलिशन को लेकर, मतलब उसको समाप्त करने को लेकर। और and parliamentary panel report, parliamentary संसदीय, पैनल आयोग, रिपोर्ट रिपोर्ट होती है। तो ये लिखा गया डेथ पेनल्टी को समाप्त करने पर और संसदीय आयोग की जो रिपोर्ट है उसको लेकर editorial लिखा गया है, ठीक है। अब देखिए, कह रहा है abolition of the death penalty should form the core of any reform in the justice system. Abolition किसका, डेथ पेनल्टी का, मतलब डेथ पेनल्टी की समाप्ति। शुड फॉर्म, शुड है वो एक तो सजेशन के लिए आता है कि जब आपको सलाह देनी हो किसी को कि आपको ऐसा करना चाहिए, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, तो वहां पे शुड का प्रयोग करते हैं। एक शुड आता है स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के लिए, मतलब जरूर से जरूर ऐसा होगा ही, इसको बताने के लिए क्या आएगा, शुड आता है। तो कह रहा है डेथ पेनल्टी का जो एबलिशन है उसे जरूर से जरूर फॉर्म करना चाहिए, या फिर ये फॉर्म करेगा, अगर इसको समाप्त कर दोगे आप डेथ पेनल्टी को तो इससे क्या होगा, ये बनाएगा। फॉर्म का मतलब है क्रिएट करना। कोर जो है इसका मतलब होता है जिस्ट, या फिर आप इसे कहेंगे क्रक्स। कहने का मतलब सेंट्रल पार्ट, मुख्य हिस्सा, किसका, एनी रिफॉर्म। रिफॉर्म का मतलब होता है सुधार, इंप्रूवमेंट। किसमें, जस्टिस सिस्टम में, न्यायिक जो सिस्टम है उसके अंदर। रिपीट कर रहा हूं, डेथ पेनल्टी का जो एबलिशन है वो यहाँ पे क्या करेगा, किसी भी रिफॉर्म का जो सेंट्रल पार्ट है, किसी भी सुधार का जो जस्टिस सिस्टम है, जो न्याय तंत्र है, उसमें किसी भी सुधार का जो मुख्य पार्ट है उसको ये बना देगा। अगर आप इसको एबलिशन कर दोगे तो, इसको हटा दोगे तो फिर ये चीज क्रिएट हो जाएगी, ठीक है।
अब देखिए इट इज़ डिसअपॉइंटिंग डिसअपॉइंटिंग का मतलब होता है कि ये निराशाजनक है और ये डिसअपॉइंटिंग जो है वो यहाँ पे एडजेक्टिव है। ये जो है, ये लिंकिंग वर्ब है। इट है, वो यहाँ सब्जेक्ट है और वैसे प्रोनाउन है। तो यह डिसअपॉइंटिंग है, यह निराशाजनक है दैट द पार्लियामेंट्री कमिटी की जो संसदीय समिति है, कौन सी संसदीय समिति? दैट एग्जामिन्ड द भारतीय न्याय संहिता, जिसने की जाँच की है। दैट किसके लिए आ रहा है? इस कमिटी के लिए। कमेटी कौन सी है? जिसने जांचा है, जिसने एग्जामिन किया है। किसको एग्जामिन किया है? भारतीय न्याय संहिता को। अब भारतीय न्याय संहिता क्या है? तो कह रखा है द प्रपोज्ड क्रिमिनल स्टैच्यूट. ये स्टैच्यूट है, स्टैच्यूट नाउन है, इसका मतलब होता है लॉ या रूल। लॉ भी होता है, रूल भी होता है। यहाँ फिलहाल कानून मानिए, कानून या नियम को बोलते हैं स्टैच्यूट। तो ये प्रस्तावित आपराधिक कानून है, ठीक है। लाइकली टू रिप्लेस, जो संभावना है, लाइकली का मतलब पॉसिबल है, लाइकली टू का मतलब है कि पॉसिबल है। तो संभावना इस बात की बनती है यहाँ पे कि ये रिप्लेस करेगा, ये स्थान लेगा आईपीसी का, इंडियन पिनल कोड का। Has not made a recommendation. अब ये जो भारतीय न्याय संहिता है इसकी वर्ब आ रही है हैज, इसके साथ थर्ड फॉर्म आ रही है मेड। नोट है वो एडवर्ब ऑफ निगेशन है, वाक्य को नेगेटिव बनाने के लिए आ रहा है। तो भारतीय न्याय संहिता ने कोई सिफारिश नहीं की है किस चीज की? एबॉलिश करने की। एबॉलिश का मतलब रिवोक करने की, कैंसिल करने की, हटाने की, रद्द करने की, ठीक है। किसको? डेथ पेनल्टी को, मृत्यु की सजा को। फिर समझिए, ये बड़ा निराशाजनक है कि संसदीय समिति, संसदीय समिति कौन सी, जिसने कि ये भारतीय न्याय संहिता के लिए नहीं, यहाँ संसदीय समिति के लिए ये दे रखा है, ठीक है। तो ये बड़ा निराशाजनक है कि संसदीय समिति, अब सीधा यहाँ आ जाओ, संसदीय समिति ने क्या नहीं किया है, कोई सिफारिश नहीं की है, किसके लिए? डेथ पेनल्टी को एबॉलिश करने के लिए। अब ये संसदीय समिति कौन सी है, इसने भारतीय न्याय संहिता को एग्जामिन किया है। ये भारतीय न्याय संहिता क्या है, ये संभावित रूप से इंडियन पिनल कोड का स्थान लेगी, एक आपराधिक कानून है, ठीक है। तो ये हो गया इस फर्स्ट स्लाइड में, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। फिर कह रहा है इंस्टीड, इंस्टीड का मतलब होता है के बजाय। आप में से बहुतों ने इंस्टीड के साथ में ऑफ देखा होगा। अब आप सोच रहे हैं कि यहाँ पे ऑफ क्यों नहीं है, तो यहाँ पे ऑफ अगर आता है तो उसके बाद ऑब्जेक्ट भी चाहिए। भी प्रेपोजिशन तभी लगता है जब उसके बाद में उसका ऑब्जेक्ट होता है। तो यहाँ इसका ऑब्जेक्ट तो है नहीं, तो सीधा इंस्टीड लगाया। तो इसकी बजाय the standing committee, standing committee का मतलब होता है परमानेंट कमिटी। ये जो है स्टैंडिंग कमिटी, इसका मतलब होता है परमानेंट कमिटी, मतलब स्थायी समिति। स्थायी समिति को हम क्या बोलते हैं? स्टैंडिंग कमिटी। इसकी बजाय जो स्थायी समिति है, किस ऑन होम अफेयर्स, और किसको लेकर ये समिति बनाई गई है? घरेलू मामलों को लेकर, होम अफेयर्स को लेकर। डेस्पाइट सबमिशंस, डेस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, इसके बराबर हम लिख सकते हैं इन स्पाइट ऑफ।
क्या लिखा जा सकता है? इन स्पाइट ऑफ। और वैसे इसकी वर्ड कैटेगरी जो है वो प्रेपोजिशन होती है, याद रखिए। सबमिशंस का मतलब है, ये मान लो कि इन्होंने कुछ बातें कही है, उसको सबमिशन कहा है, कोई भी राय दी है, कोई भी सलाह दी है, सजेशन दिया है, उसी को कहा है सबमिशन। तो कह रहा है कि इसके बावजूद, इसकी बजाय जो घरेलू मामलों को लेकर स्थायी समिति है, इसमें सबमिशंस यहाँ पे दिए गए, काफी राय दी गई, किसके द्वारा? एक्सपर्ट्स के द्वारा, जूरिस्ट के द्वारा। जूरिस्ट का मतलब न्यायविद मान लीजिए, जूरी के जो सदस्य होते हैं उसको, ये जे यू आर वाई, इसको ज्यूरी पढ़ते हैं, जूरी भी पढ़ते हैं। इसका जो एक प्रायोरिटी पर जो उच्चारण होता है वो ज्यूरी होता है और इसको जूरी भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये कह रहा है कि जो स्थायी समिति है घरेलू मामलों को बनाई, लेकर बनाई गई है, इसमें सिफारिशों के बावजूद, सिफारिशें किसके द्वारा दी गई है? न्यायविदों के द्वारा, एक्सपर्ट्स के द्वारा, किसको लेकर? एब्लिशन को लेकर, ठीक है, इस डेथ पेनल्टी को हटाने को लेकर। चोज, अब ये जो स्टैंडिंग कमेटी है इसकी वर्ब चोज है, चूज होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसकी सेकेंड फॉर्म होती है चोज, और थर्ड फॉर्म होती है क्या? चोजन। तो इसने क्या चुना है? इसने एक डिसीजन लिया है to make a bland recommendation. Bland का मतलब होता है डल, या फिर कहेंगे बोरिंग, ठीक है, या फिर कहेंगे इंसिपिड, मतलब नीरस, इंसिपिड, नीरस को बोलते हैं ब्लेंड। तो इसने एक चीज यहाँ पे की है कि एक नीरस सा, भाई इन्होंने तय किया है कि हम नीरस सा एक सिफारिश करेंगे, और सिफारिश क्या है? That the matter may be left की जो मैटर है, कौन सा मामला, कि डेथ पेनल्टी को एबोलिश किया जाए कि नहीं, ये जो मामला है इसको छोड़ा जा सकता है, मे बी लेफ्ट, लेफ्ट है वो लीव की थर्ड फॉर्म और सेकंड फॉर्म होती है, लीव लेफ्ट लेफ्ट, हालांकि ये थर्ड फॉर्म है, बी के साथ थर्ड फॉर्म है, ठीक है। तो ये मामला छोड़ा जा सकता है गवर्नमेंट के लिए टू कंसिडर, कि गवर्नमेंट सोच विचार करके निर्णय ले। कंसिडर का मतलब होता है थिंक ओवर, सोचना। फिर समझिए, इसकी बजाय स्टैंडिंग कमेटी जो है होम अफेयर्स को लेकर, उस कमेटी ने क्या किया है, एक बात का चुनाव किया है कि ये एक नीरस सा एक रिकमेंडेशन देंगे, सिफारिश देंगे। सिफारिश ये है कि ये मामला जो है वो हो सकता है कि गवर्नमेंट के लिए छोड़ दिया जाए, कि गवर्नमेंट इस पे सोचे कि डेथ पेनल्टी को हटाना है कि नहीं, ठीक है। बीच में क्या था कि इसके बावजूद कि यहाँ पे एब्लिशन को लेकर एक्सपर्ट्स ने राय दे दी है, न्यायविदों ने राय दे दी है, उसके बावजूद भी ये कह रही है कि यहाँ पे गवर्नमेंट तय करेगी इस पर कि क्या किया जाना चाहिए। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। <clears throat> फिर कह रहा है its observation is limited to a remark. Its आ रहा है स्टैंडिंग कमेटी के लिए पॉजेसिव एडजेक्टिव। कई बार क्या होता है, ये भी इट्स आता है, ये जो इट्स होता है ये इट इज का एब्रेविएशन है। इट और इज को शॉर्ट में लिखते हैं तो इट्स लिखते हैं ऐसे। ये है वो पॉजेसिव एडजेक्टिव है, ठीक है। तो its observation is limited to, limited के साथ टू लगाते हैं, लिमिटेड के साथ साथ एक कन्फाइंड वर्ड भी हो सकता है, इसके साथ भी टू हम लगाते हैं।
लिमिटेड टू। <laughs> तो जो स्टैंडिंग कमेटी है उसका ये मतलब क्या है, लिमिटेड है, ये सीमित है। कहाँ तक? एक रिमार्क, एक टिप्पणी तक। टिप्पणी क्या है? दैट इट हैज अंडरस्टूड. टिप्पणी ये है कि इस स्टैंडिंग कमेटी ने ये समझ लिया है, इट की वर्ब है हैज अंडरस्टूड, क्या? That the reason for a passionate argument, कि कोई भी पैशनेट का मतलब यहाँ पे जुनूनी, जुनून से भरपूर, आर्ग्यूमेंट का मतलब दलील, तर्क, रीजन के साथ में फोर लगता है, याद रखो, ऑव नहीं लगता है, ऑव लगता है कोज के साथ, रीजन के साथ लगता है for. Against the death penalty, death penalty के विरुद्ध, इज दैट, वो ये है क्या, the judicial system can be fallible, कि जुडिशियल सिस्टम जो है वो क्या हो सकता है, फैलिबल हो सकता है। फैलिबल का मतलब होता है एरर प्रोन, मतलब इसमें गलती की संभावना हो सकती है, ये गलती कर सकता है, इरेंट हो सकता है। And to prevent an innocent person, और साथ में ये क्या करना चाहते हैं, बचाना चाहते हैं, रोकना चाहते हैं, किसको, एक इनोसेंट पर्सन को। किससे बचाना रोकना चाहते हैं, प्रिवेंट के साथ फ्रॉम लगेगा। बीइंग रॉन्गली सेंटेंस्ड, सेंटेंस का मतलब होता है पनिश करना, कि उसको कहीं गलत सजा ना मिल जाए, और सेंटेंस टू डेथ का मतलब मृत्यु की सजा गलत रूप से ना दे दी जाए, ये इनका कारण है। तो अब ये कह रहा है कि जो स्टैंडिंग कमेटी है उसका ऑब्जर्वेशन इस रिमार्क तक सीमित है। स्टैंडिंग कमेटी का जो भी ऑब्जर्वेशन है, ऑब्जर्वेशन का मतलब है ओपिनियन। स्टैंडिंग कमेटी की जो राय है ये कहाँ तक सीमित है, एक टिप्पणी तक। टिप्पणी ये है कि स्टैंडिंग कमेटी ने ये समझ लिया है क्या, कि जो रीजन है passionate argument against the death penalty, कि डेथ पेनल्टी के विरुद्ध जो भी आप जोश जुनून से दलीलें दे रहे हैं उसका कारण ये है कि जुडिशियल सिस्टम हो सकता है कि गलती कर बैठे, और हो सकता है मतलब हम चाहते हैं कि इनोसेंट लोगों को बचाया जाए, किससे, कि उनको गलत तरीके से मृत्यु की सजा ना सुना दी जाए। ये यहाँ पे एक दलील जो है उसकी बात कर रहा है, ठीक है। प्रिवेंट के साथ फ्रॉम लगेगा, ध्यान रखिएगा। ऐसा कोई भी शब्द जिसके अंदर रोकना मीनिंग दे रखा हो वहां पे फ्रॉम लगता है। तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स और बता देता हूँ आपको मैं। प्रिवेंट, इसके अलावा एक वर्ड हो सकता है प्रिक्लूड, इसके अलावा एक वर्ड हो सकता है स्टॉप, एक हो सकता है एब्सटेन, एक वर्ड हो सकता है रिफ्रेन, ठीक है, एक हो सकता है प्रोहिबिट। तो इन सब का मतलब होता है रोकना, रोकना है, इन सब में फ्रॉम लगेगा। बार और डी बार भी हो सकते हैं, बार और डी बार, इन सभी का मतलब रोकना है, सभी के साथ में फ्रॉम लग जाता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका।
फिर कह रहा है हाउएवर डोमेन एक्सपर्ट्स, फिर भी हालाँकि, हाउएवर है वो एडवर्सेटिव शब्द है, विरोधाभासी शब्द है, एडवर्ब भी होता है, कंजंक्शन भी होता है। तो हालाँकि जो डोमेन एक्सपर्ट्स हैं, डोमेन मतलब एरिया, इस क्षेत्र के जो एक्सपर्ट्स हैं, had made some persuasive submissions, उन्होंने हैड मेड पास्ट परफेक्ट है, ये मेड है, मेक की थर्ड फॉर्म है। परसुएसिव का मतलब होता है कन्विंसिंग, किसी को मनाने वाला, जिससे बात आप मतलब किसी को कन्विंस किया जा सके, किसी को मनाया जा सके, किसी को इसके फेवर में लाया जा सके, वो है परसुएसिव। परसुएसिव की वर्ड कैटेगरी जो है वो एडजेक्टिव है। तो कह रहा है कि हालाँकि जो इस क्षेत्र के एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने कुछ परसुएसिव सबमिशंस दिए थे, कुछ ऐसे सबमिशंस दिए थे, कुछ ऐसे राय यहाँ पे व्यक्त की थी जो कन्विंसिंग थी, बिफोर द पैनल, किसके सामने, इस आयोग के सामने, संसदीय आयोग जो है उसके सामने। That instances for trial courts awarding death were on the rise, क्या दिए थे कि ये दिए थे कि भाई जो उदाहरण है किसके, ट्रायल कोर्ट्स जो निचली अदालतें हैं, अवार्डिंग डेथ, डेथ जो कि सजा सुनाती है डेथ की, ठीक है, अवार्ड का मतलब यहाँ पे प्रदान करना है, देना है। तो अगर निचली अदालतों ने सजा सुनाई है डेथ की, तो ऐसे जो उदाहरण है, ये उदाहरण वर, इसकी वह वर है, ऑन द राइज का मतलब लगातार बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि हालाँकि जो डोमेन एक्सपर्ट्स हैं, इस क्षेत्र के जो एक्सपर्ट्स लोग हैं, उन्होंने कुछ कन्विंसिंग आर्ग्यूमेंट दिए हैं, कन्विंसिंग राय अपनी व्यक्त की है पैनल के सामने, कहा है कि निचली अदालतों में जो संख्या है डेथ पेनल्टी देने की वो लगातार बढ़ रही है, वेयर एज जबकि ये एक कॉन्ट्राडिक्टरी कंजंक्शन है, विपरीत बातें बताएगा, जबकि स्टेटिस्टिकल ट्रेंड्स, ट्रेंड्स का मतलब रुझान, स्टेटिस्टिकल मतलब सांख्यिकी, जबकि जो सांख्यिकी रुझान है उन्होंने दिखाया, ये इसकी वर्ब हो गई, क्या दिखाया, दैट कंजंक्शन है कि the Supreme Court of India, Supreme Court से पहले द लगेगा, क्या दिखाया कि सुप्रीम कोर्ट जो है was leaning away, lean away का मतलब अपने आप को दूर कर रहा है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट जो है अपने आप को दूर कर रहा है किससे, कैपिटल पनिशमेंट। कैपिटल पनिशमेंट का मतलब भी डेथ पेनल्टी से है, मृत्यु की सजा को बोलते हैं कैपिटल पनिशमेंट। तो निचली अदालतों में तो ये संख्या लगातार बढ़ रही है, जबकि जो सुप्रीम कोर्ट है वो कैपिटल पनिशमेंट देने से बच रहा है, ये इससे दूर हट रहा है। दैट सोशल साइंटिस्ट हेड, अब ये दैट दैट क्यों लगा रहा है कि क्या क्या दलीलें दी उसकी बात कर रहा है। एक ये दलील दी है यहाँ पे, ठीक है, एक यहाँ पे ये दलील आ रही है दैट से, क्या कि सोशल साइंटिस्ट जो, जो सामाजिक विज्ञानी है, सामाजिक विज्ञानी मतलब इस क्षेत्र के जो एक्सपर्ट्स हैं, हैड डेमोन्स्ट्रेटेड, उन्होंने दिखाया था, ये पास्ट परफेक्ट हो गया हेड के साथ थर्ड फॉर्म, डेमोन्स्ट्रेट का मतलब होता है रिवील करना, दिखाना। इन्होंने दिखाया था it had no deterrent effect, कि इसका, किसका, डेथ पेनल्टी का, ये इसकी वर्ब है, सेकंड फॉर्म है यहाँ पे। आप देखो हेड को देखते ये मत सोचा करो कि सीधी थर्ड फॉर्म दे दी, ये सेकंड फॉर्म है क्योंकि इसके पहले कोई क्रिया नहीं है और इसके बाद में क्रिया नहीं है, इसका मतलब ये हेल्पिंग वर्ब भी नहीं है, ये खुद ही मेन वर्ब का काम कर रही है। नो जो है वो डिटर्मिनर है। डेटरेंट का मतलब होता है डिस्करेजिंग, हतोत्साहित करने वाला, रोकने वाला, डिस्करेजिंग कह सकते हो, इनहिबिटिंग कह सकते हो, रोकने वाला। तो जो समाजी, समाज विज्ञानी हैं, समाजशास्त्री मान लीजिए, उन्होंने ये दिखाया था कि इस सजा का कोई भी ऐसा प्रभाव नहीं है जो अपराधियों को रोक रहा हो। And that global opinion was in favour of its abolition. और जो वैश्विक राय है किसके बारे में, इसके पक्ष में, वो यही थी कि इसको हटा दिया जाए, इसको एबोलिश कर दिया जाए। ठीक है, तो यहाँ पे ये दिखाया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है वो कैपिटल पनिशमेंट से दूर हट रहा है, और सामाजिक विज्ञानी जो हैं उन्होंने ये दिखाया था कि इस सजा का कोई भी ऐसा प्रभाव नहीं है जो, जो अपराधियों को रोकने वाला हो। ठीक है, और जो वैश्विक राय है, ग्लोबल ओपिनियन जो है वो इसकी वर्ब हो गई वॉज, वो भी इस फेवर में थी कि इस सजा का, ये डेथ पेनल्टी के लिए पजेसिव एडजेक्टिव, एब्लिशन है वो नाउन, क्योंकि पजेसिव एडजेक्टिव के बाद में नाउन लगाते हैं। तो ये ग्लोबल ओपिनियन भी इसी फेवर में था कि भाई इसको हटा दिया जाए, इसके फेवर में था। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए आप। फिर कह रहा है the court awarded the death penalty to only seven people from twenty, uh, two thousand seven to twenty twenty two. तो कोर्ट ने अवार्ड किया, ये इसकी वर्ब है। देखो ये क्लोज टेस्ट में काम आएगा कि डेथ पेनल्टी को अगर आपको दे रखा है कि गिव है ना, या प्रोवाइड, एक में अवार्ड एक में रिवॉर्ड, तो आपको अवार्ड पे फिर टिक करना है कि यहाँ पे ये कोलोकेशंस कहलाते हैं कि ये साथ साथ में आमतौर पर साथ में ही दिखते हैं। तो डेथ पेनल्टी के लिए क्या यूज करेंगे, अवार्ड। तो कोर्ट जो है उसने क्या किया, अवार्ड किया, क्या, डेथ पेनल्टी, डेथ पेनल्टी दी कितनों को, केवल सात लोगों को। कि, किस समय, 2007 से लेकर 2022 तक केवल सात लोगों को ही डेथ पेनल्टी दी है कोर्ट ने। While all death sentences were either set aside, जबकि जितने भी मृत्यु की सजा थी उनको या तो क्या कर दिया गया, सेट असाइड कर दिया गया। सेट असाइड का मतलब रिजेक्ट कर दिया गया, ठुकरा दिया गया, हटा दिया गया, या फिर कम्यूट, कम्यूट का मतलब होता है लेसन या रिड्यूस, या फिर मृत्यु की सजा को कम कर दिया गया और क्या किसमें बदल दिया गया, लाइफ में, मतलब उम्र कैद में बदल दिया गया। मृत्यु की सजा को कम्यूट करके, कम्यूट का मतलब है पनिशमेंट जो बहुत ही हार्श पनिशमेंट हो, बहुत ही सख्त सजा दी गई हो, उसको थोड़ा सा कम करके और लेस सीवियर बना देना, उसको बोलते हैं क्या, कम्यूट। या फिर मृत्यु की सजा को उम्र कैद में बदल दिया गया 2023 में। As they did not fall under the rarest of rare cases, कारण क्या था, क्योंकि एज यहाँ पे कंजंक्शन है, इसका मतलब है क्योंकि, क्योंकि ये जितने भी यहाँ पे मुकदमे हुए थे, ये जो सेंटेंसेस थे ये उस कैटेगरी में नहीं थे। फॉल अंडर का मतलब इस कैटेगरी में आना है, किस किस कैटेगरी में नहीं थे, rarest of rare cases. Death penalty कब मिलती है कि ऐसा केस हो जो रेयरेस्ट ऑफ रेयर हो, मतलब बहुत ही दुर्लभतम केस हो, इससे दुर्लभ कभी केस हुआ ही नहीं, एकदम यूनिक प्रकार का केस हो, तो ऐसे केस की कैटेगरी में थे नहीं, इसलिए इनको या तो रिजेक्ट कर दिया गया या फिर इन सजा को कम करके लाइफ इंप्रिजनमेंट में चेंज कर दिया गया। तो ये था आज के इस editorial में। हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में ठीक शाम पाँच बजे। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।